Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग class 8 sunhari dhoop टेक्स्ट बुक से जो हमारा lesson no 11 है chandi ka juta, इस पाठ के हम लोग व्याकरण बोध और लेखन अभिव्यक्ति आज के इस वीडियो में सीखेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए व्याकरण बोध में जो यहाँ पर दिया है हमें समस्त पदों का विग्रह करते हुए हमें समास का नाम लिखना है, ठीक है। तो इस साइड समस्त पद है, यहाँ पर विग्रह किया हुआ है और इस तरफ यहाँ पर समास का नाम लिखा हुआ है। तो क नंबर में सबसे पहले दिया है चंद्रमुख। चंद्रमुख अर्थात अगर हम इसका विग्रह करते हैं तो चंद्रमा के समान मुख, और यह कर्मधारय समास के अंतर्गत आता है। अगला है चारपाई, यानी चार पैरों का समूह, इसे हम द्विगु समास के अंतर्गत रखते हैं। अगला है गजानन, यानी गज हाथी के समान मुख है जिसका अर्थात गणेश जी, यह बहुव्रीहि समास है। अगला है त्रिलोचन, यानी तीन आंखें हैं जिसकी अर्थात शिव, बहुव्रीहि समास। अगला है नील गाय, नील गाय यानी नीले रंग की गाय, अगर इसका हम विग्रह करेंगे, और यह कर्मधारय समास के अंतर्गत आता है। अगला देखिए हमारा यहाँ पर है लेखन अभिव्यक्ति। दहेज के रिवाज को समाप्त करना होगा, विषय पर एक सार गर्भित अनुच्छेद लिखिए। तो इसका उत्तर देखिए यहाँ पर दिया है, दहेज को लोग एक रिवाज का नाम देकर न जाने कब से पूरा करते आ रहे हैं। किसी भी कन्या को विवाह के समय जो आभूषण, वस्त्रादि एवं गृह, गृहोपयोगी वस्तुएं उपहार में दी जाती हैं, उन्हें ही दहेज कहा जाता है। देखिए दहेज में क्या है कि लोग चो-, चोरी छुपे जो कन्या का पिता होता है उस पक्ष से वे, अ, कीमती वस्तुएं लेते हैं, चाहे वे गृहस्थ संबंधी हो, अ, अन्यथा, अ, कैश हो, यानी कि पैसे हों, है ना। तो उसे हम क्या कहते हैं, दहेज कहते हैं। और यह जो है कन्या का पिता स्वयं की इच्छा से नहीं बल्कि वर की इच्छा से, यानी कि बेटे जो लड़का है उसके माता-पिता की इच्छा से जितना वो कहते हैं उतना उन्हें देना पड़ता है, उसे हम क्या कहते हैं, दहेज कहते हैं। और दहेज लेना एक बहुत ही घोर अपराध है जो कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो बेटी का पिता होता है वह अपनी बेटी आपको दे रहा है, यानी कि सर्वस्व वो आपको दे दे रहा है, अपने कलेजे का टुकड़ा दे रहा है, ठीक है। तो हम सभी को मिलकर के यह कोशिश करनी चाहिए कि दहेज जैसी कुरीति को, इस प्रथा को ख़त्म करना चाहिए। अगली लाइन देखिए, प्रायः इसके लोलुप मुंह खोलकर मांग भी कर देते हैं।
कि जहाँ इतना कुछ दे रहे हैं वहाँ गाड़ी, मकान, नगद रुपए आदि भी यदि लड़की वाले दे दें तो कितना अच्छा हो। न मिलने पर लड़की का जीवन कभी-कभी ऐसा ना, नारकीय बना दिया जाता है कि या तो वह स्वेच्छा से ही अपनी इह लीला समाप्त कर लेती है, नहीं तो दहेज की बलि बलिवेदी पर उसकी बलि चढ़ा दी जाती है। इन पंक्तियों का अर्थ यह है कि अपनी जो वो जीवन लीला है, अपनी इह लीला यानी कि अपनी जो लाइफ है, वो लड़की दहेज के, दहेज से इतना ज़्यादा पीड़ित हो जाती है कि वह स्वयं ही अपनी लाइफ को ख़त्म कर देती है, या तो फिर उसके जो ससुराल वाले हैं या फिर उसके जो घर वाले हैं उसे ख़त्म कर देते हैं। ऐसा नहीं कह रही हूँ कि हर ससुराल वाले ऐसे ही होते हैं, लेकिन किसी किसी लड़की के साथ ऐसा किया जाता है, जो कि काफ़ी असंतोषजनक प्रथा है। अगला देखिए, अगर इस संसार में नारी को ऐसा अपमानजनक जीवन जीना पड़े तो मृत्यु तुल्य हो, जो मृत्यु तुल्य तुल्य हो अथवा चंद रुपयों अथवा आभूषणों के लिए यातनाएं सहन करनी पड़े तो ऐसे रिवाजों और प्रथाओं का धिक्कार है और इन्हें तुरंत ही समाप्त करना पड़ेगा। नियमों कानूनों की अपेक्षा हमें अपने विचारों और आदर्शों को ऊंचा उठाना होगा और इस प्रथा को समूल उखाड़ फेंकना होगा। ठीक है, तो बच्चों आप सभी कोशिश करिए कि ये दहेज जैसी समस्या को हमारे समाज से पूरी तरीके से जड़ से ख़त्म कर दीजिए। इसका नामो निशान हमारे समाज में नहीं होना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर ये वीडियो समाप्त हो गया। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम लोग मिलते हैं फिर फिर से अपनी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।